इस मौसम में चटपटा खाने का मन तो सबका करता है, लेकिन वो हेल्दी भी हो ये सबसे ज़रूरी है। तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं हरी मूंग की दाल से बहुत ही स्वादिष्ट एकदम नए तरीके का नाश्ता जो झटपट बनकर तैयार होता है और चटपटा भी उतना ही। तो पूरी वीडियो को लास्ट तक ज़रूर से देखें।
Hello everyone, welcome back to my channel creative class Sarika और मैं हूं SARIKA. तो चलिए मिलके बनाते हैं इस मज़ेदार सी रेसिपी को।
ये चटपटी सी रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले एक मसाला तैयार करेंगे। तो एक पैन रख दिया है मैंने गैस पर थोड़ा सा गर्म होने के लिए। इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच साबुत धनिया, आधी छोटी चम्मच सौंफ, आधी छोटी चम्मच ज़ीरा और इन तीनों चीज़ों को अच्छी तरीके से भुनेंगे। बस हल्का सा क्रिस्प करना है हमें। इस मसाले से बहुत ही गज़ब की खुशबू आती है और टेस्ट भी इन्हांस होता है। इनके साथ ही आप चाहें तो एक टीस्पून कसूरी मेथी भी डाल सकते हैं। तो देखिए तीनों चीज़ों को मैंने अच्छे से भून कर तैयार कर लिया है। थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। मैंने इस रेसिपी के लिए इसको बनाया है, आप चाहें तो ज़्यादा मात्रा में भी बना सकते हैं। चलिए अब इसको हम मिक्सी के जार में नहीं बल्कि एक छोटी सी ओखली के अंदर डालेंगे। आप छोटी भी गिलास या कटोरी के अंदर भी डालकर इसको हल्का सा कोर्सली कूट करके ले सकते हैं, क्योंकि इस मसाले को हमें बहुत बारीक नहीं करना है। तो देखिए मैंने इनको इस तरीके से कूट करके ले लिया है। इसके छोटे छोटे बस टुकड़े हो गए हैं, इतना ही हम इनको पीसना है। ये देखिए आप इनकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। तो ये मसाला तैयार है। अब हमने यहाँ पर लगभग आधा कप हरी वाली छिलके वाली मूंग की दाल को बढ़िया से भीगने के लिए रख दिया था और ये देखिए अच्छी तरीके से फूल कर तैयार हो गए। मूंग की दाल बहुत ही जल्दी फूल जाती है। अगर आपको और भी जल्दी फुलाना है इसे तो गर्म पानी में डालकर रखें, 10 से 15 मिनट में फूल कर तैयार हो जाएगी। तो यहाँ मैं छिलके वाली दाल ली है मैंने, आप चाहें तो बिना छिलके वाली दाल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर इसके साथ और भी दालों का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ मैं सिर्फ इसको मूंग की दाल से बनाने वाली हूँ। तो सबसे पहले क्या करेंगे, ये सारी दाल को एक अलग प्लेट में निकाल करके रख लेंगे। इसके साथ ही इसमें थोड़ी सी हरी मिर्ची, लहसुन और अदरक भी डाल दिया है मैंने। तो चलिए इन सारी चीज़ों को डाल देंगे एक मिक्सी के जार के अंदर और पानी का इस्तेमाल बहुत ही कम करना है। पीसते समय अगर ज़रूरत लगे तो 2-3 चम्मच डालिएगा। तो यहाँ मैंने दाल के साथ लहसुन, अदरक और हरी मिर्चें भी डाल दी है। चलिए इस, इसको हम पल्स मोड पे यानी मिक्सी को रोक रोक कर चला लेंगे और एकदम बारीक सा पीस कर तैयार करेंगे। और ये लीजिए दाल हमारी पिस करके तैयार हो गई है। मैंने इसको एकदम बारीक पीस कर लिया है। आप थोड़ी सी इसको कोर्सली भी रख सकते हैं या इस पेस्ट में थोड़ी सी दालें साबुत भी मिला सकते हैं। तो देखिए पेस्ट एकदम गाढ़ा है, इसको निकाल देंगे एक बड़ी सी मिक्सिंग बोल के अंदर। और आज इस नाश्ते को मैं एक, एक नहीं, दो नहीं बल्कि तीन नए नए तरीकों से इसका इस्तेमाल करना बताऊंगी। इस पेस्ट से आप कई तरह की डिशेस बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो पेस्ट को निकाल दिया है मैंने बोल के अंदर। अब इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे और इसको बहुत ही चटपटा सा बनाएंगे। तो सबसे पहले इसमें कुछ सब्जियां ऐड करेंगे, जिसमें सबसे पहले मैंने लिए हैं दो बड़े साइज़ का प्याज और पतले पतले लच्छों में काट लिया है और लगभग आधा कप जितना हरे धनिए के पत्ते। प्याज के साथ आप चाहें तो पत्ता गोभी भी बारीक बारीक काट करके डाल सकते हैं। तो ये सारे प्याज और धनिए के पत्ते हम इसमें डालेंगे। इसमें थोड़ी सी क्रिस्पनेस के लिए और अलग सा टेस्ट देने के लिए डालेंगे आलू। और आलूओं को मैंने बढ़िया से धो करके छील करके कद्दूकस कर लिया है। इसमें जो भी स्टार्च था ना वो निकाल दिया है। और अब ये लगभग एक से डेढ़ आलू लिए मैंने और ये सारे हम इसमें डाल देंगे। पानी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना है, इसलिए सारे आलूओं को निचोड़ कर डालेंगे। और अब मसाले डालेंगे, जिसमें मैं डालूँगी आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, साथ ही डाल देंगे आधी छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और अब लिया है आधी छोटी चम्मच ही ज़ीरा। बहुत ही कम मसालों से बनकर तैयार होती है और टेस्ट भी बहुत बढ़ पड़ के आता है। नमक डाल लेते हैं स्वाद के हिसाब से और अब डालेंगे हमारा टेस्ट मेकर जो हमने मसाला भून कर तैयार किया था ना, ये वो है। इसी मसाले इस रेसिपी में बहुत ही गजब का स्वाद आता है। तो ज़रूर से बनाइएगा। सारा डाल दिया मैंने, एक छोटी चम्मच डाला है हमारी आखिरी रेसिपी के लिए, तो इसको हम बाद में यूज़ करेंगे। चलिए अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाएंगे। आप चाहें तो इसमें धनिया जीरा पाउडर, गरम मसाला वगैरह भी डाल सकते हैं, लेकिन जितना ये कम मसालों में स्वादिष्ट लगते हैं ना, उतना ज़्यादा मसालों में बिल्कुल नहीं लगते। तो देखिए सारी चीज़ें मैंने अच्छे तरीके से मिला ली हैं। ये इतना ही गाढ़ा होना चाहिए, आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर। ये इतना पतला या गाढ़ा होना चाहिए जिसे आप अगर हाथों पे उठाएं तो इस तरीके से उठ जाए, एक बॉल की तरह बन जाए, बहती हुई कंसिस्टेंसी नहीं चाहिए। तो चलिए इसको कुक कर लेते हैं। तो आज हम ये रेसिपी बनाने वाले हैं Softel के designer induction base cookware set में, जिसमें मिलता हमें एक ग्लास का लिड और एक एसएस का लिड। और इसका कलर देखिए कितना ज़्यादा स्टनिंग है, इतना ज़्यादा प्यारा कलर इसका Purple कलर, जो आपके किचन में ज़रूर से चार चांद लगा देगा। ये जो Combo है ये गैस और इंडक्शन दोनों पर ही कंफर्टेबल है और इसमें आपको दो लिड इसलिए मिल जाते हैं ताकि आप अलग अलग तरीके की दो डिशेज़ तैयार कर सकें, जो कि नॉर्मल हम अगर Combo सेट लेते हैं उसमें दो लिड तो बिल्कुल भी नहीं मिलते। ये Softel के तीनों कढ़ाई, पैन और तवा फोर लेयर नॉन स्टिक कोटिंग के साथ बने होते हैं और इसके जो हैंडल्स होते हैं काफ़ी स्टाइलिश और सॉफ्ट होते हैं, जो ग्रिपिंग में काफ़ी हेल्पफुल होता है। ये प्योर ग्रेड एल्यूमिनियम से बना होता है, इसलिए हीट जो है वो इवनली डिस्ट्रीब्यूट होता है और इसकी एम आर पी सिर्फ और सिर्फ तीन हज़ार छः सौ नब्बे रुपये है। लेकिन अगर आपको सस्ता चाहिए तो रसोई शॉप आपको दे रहा है सिर्फ उन्नीस सौ पंचानवे रुपये में। और तो और जो भी ये वीडियो देख रहा है, मतलब मेरे सारे व्यूवर्स को ढाई सौ रुपये की और छूट मिलेगी। मतलब आपको ये Softel कुकवेयर सेट का पाँच पीस सिर्फ और सिर्फ सत्रह सौ पैंतालीस रुपये में मिलेगा। तो है ना बहुत ही कमाल का। इसको परचेस करने के लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिए गए हैं, तो जाकर फटाफट से इसको परचेस करिए, क्योंकि इतने सस्ते में इतना अच्छा Combo आपको कहीं नहीं मिलेगा। और आज मैं इसी तीनों पैन में आपको ये रेसिपी बना के बताऊंगी। तो यहाँ मैंने तेल डाल दिया है कढ़ाई के अंदर ढेर सारा, क्योंकि हम इस रेसिपी को फ्राई करने वाले हैं। तेल को अच्छी तरीके से गर्म करेंगे। यहाँ पर जब हम पकौड़े डालेंगे तो तेल अच्छी तरीके से हाई हीट पर गर्म होना चाहिए। जैसे ये गर्म हो जाए तब हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे, क्योंकि पकौड़ों को हमें अंदर से भी पकाना है और ये बाहर से क्रिस्प होने चाहिए। सारे पकौड़े एक एक करके हम डाल देंगे और अब इनको जैसे ही एक साइड सिक जाते हैं इनको हम टर्न करके दोनों साइड से बढ़िया से गोल्डन और क्रिस्प करेंगे। अगर आप इनको फ्राई नहीं करना चाहते हैं ना तो आप इनको स्टीम करके भी बना सकते हैं, ये वैसे भी बहुत अच्छे लगते हैं। लेकिन आज मैं आपके लिए तीन रेसिपी लेकर आई हूँ, तीनों में से कोई एक तो आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए ये सारे पकौड़े बढ़िया से क्रिस्प हो गए हैं, इनको हम निकाल लेते हैं। अगर आपको बेसन के पकौड़े नहीं खाने होते हैं ना तो आप इस तरीके से मूंग दाल के ये पकौड़े ज़रूर बनाइएगा। इस बारिश के मस्त मौसम में आपको खाकर मज़ा आ जाएगा इसे। तो चलिए ये सारे तैयार हो गए हैं, इसको आप किसी भी सॉस के साथ में या फिर हरी चटनी के साथ इंजॉय करें।
इनको आप एक बार खाएंगे ना तो आपको बहुत पसंद आएगा, क्योंकि बेसन के पकौड़े से तो लाख गुना अच्छे हैं, जो कि बाहर से देखने में बहुत बहुत क्रिस्प हैं और अंदर से सॉफ्ट और फ्लेवरफुल। मैं आपको इन्हें तोड़कर दिखाती हूँ, ये देखिए, है ना बहुत ही मज़ेदार। तो चलिए इसको एंजॉय कीजिए। अब बनाएंगे हमारी दूसरी रेसिपी। तो उसके लिए मैंने पैन का इस्तेमाल किया है और इस पैन को हम अच्छे तरीके से गर्म करेंगे। इसमें डालेंगे डेढ़ से दो टेबलस्पून के आसपास कुकिंग ऑयल। तेल को हल्का गर्म करेंगे, फिर इसमें डालेंगे ज़ीरा एक छोटी चम्मच, आधी छोटी चम्मच सरसों के दाने और साथ ही जो हमने मसाला कूट कर तैयार किया था ना, थोड़ा सा बचा लिया था, वो भी डाल देंगे। लगभग ये एक छोटी चम्मच के आसपास है। तीनों चीज़ों को अच्छी तरीके से तेल में भून लेंगे ताकि हल्का सा कलर चेंज हो और बढ़िया सा तेल में फ्लेवर आ जाए। और अब डालेंगे थोड़े से सूखे मसाले, जिसमें मैं डाल रही हूँ एक छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच डाल दिया मैंने ज़ीरा पाउडर। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाएंगे। बहुत ही कम मसाले में बनकर तैयार होती है और बहुत ही स्वादिष्ट। सूखे मसाले जैसे ही सिक जाते हैं, अच्छे से भुन गए हैं, तो अब डालेंगे इसमें दो पके हुए टमाटर, जिसको अच्छी तरीके से पीस करके मैंने लिया है। तो ये पूरा पल्प हम इसमें डाल देंगे। आप चाहें तो काट के भी बारीक बारीक डाल सकते हैं। और अब इन मसालों के साथ टमाटर के पेस्ट को अच्छे से मिलाएंगे और तब तक पकाएंगे जब तक कि तेल अलग ना होने लगे। मतलब पूरे टमाटर को अच्छी तरीके से पकाना है, कच्चा टेस्ट बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। थोड़ी देर में देख सकते हैं टमाटर अच्छे तरीके से कुक हो चुके हैं और साइड साइड से तेल भी रिलीज होने लगा है। तो अब यहाँ पर हम इसमें ऐड करेंगे आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधी छोटी चम्मच चाट मसाला पाउडर और स्वाद के हिसाब से नमक डालेंगे। अच्छी तरीके से इन सारे मसालों को इस पेस्ट के साथ मिक्स करेंगे और बस हमारी रेसिपी ऑलमोस्ट तैयार हो गई है। बढ़िया से मिलाएंगे और अब डालेंगे आधा कप पानी। पानी जैसे ही डालेंगे इसके साथ ही हम डाल देंगे हमारे तैयार किए हुए ये प्याज वाले मूंग दाल वाले पकौड़े। ये देखिए, अगर घर में सब्जियां ना हो तो ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, सबको खा के मज़ा आ जाएगा। तो इनको डालेंगे और बस ज़्यादा देर नहीं पकाना है, बस एक से डेढ़ मिनट के लिए हम इनको धीमी आंच पर पका लेंगे ताकि पकौड़े सॉफ्ट हो जाएं। और ये लीजिए, बहुत ही गज़ब की खुशबू के साथ एकदम स्वादिष्ट सी हमारी रेसिपी तैयार हो गई है। आप इसको रोटी, पराठे, चावल किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। थोड़ी सी बारीक कटे हरे धनिया से या फिर कसूरी मेथी से इसको गार्निश कीजिए और लीजिए, तैयार है बहुत ही स्वादिष्ट और एकदम मज़ेदार सी सब्ज़ी। कैसी लगी ज़रूर बताना। और अगर आपको इसी बैटर से कुछ कम तेल वाला भी चाहिए जो आप टिफ़िन में ले लेके जा सके या फिर ब्रेकफास्ट में खा सके, उसके लिए मैंने यहाँ पर तवा रख दिया है। इसमें डालेंगे थोड़ा सा घी, तेल या फिर बटर डाल दें और इसको हम पोंछ लेंगे। हमें इस रेसिपी में ज़्यादा तेल का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना है। अब यहाँ पर क्या करेंगे, हमने जो बैटर तैयार किया था उसी बैटर से यहाँ पर छोटे-छोटे इसकी इस तरीके से चीले की तरह बना लेंगे। आप बड़े भी बना सकते हैं, लेकिन छोटे-छोटे बनाएंगे तो आप इनको टिफ़िन में ही बच्चों को भी दे सकते हैं या फिर खुद भी लेके जा सकते हैं। जल्दी से पक भी जाते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो बस जैसे ही एक साइड से एक जाते हैं इनको टर्न करें और जैसे ही अच्छे से सिक कर गोल्डन हो जाए बस ये तैयार है एकदम मज़ेदार और बहुत ही आसानी से बने हुए ये सॉफ्ट से टेस्टी से पैनकेक्स। आप इसको सिंपल किसी भी चटनी के साथ या फिर सॉस के साथ इंजॉय करें। बच्चों को टिफ़िन में भी देंगे ना तो काफ़ी देर तक ये ऐसे ही बहुत ही क्रिस्प और टेस्टी बने रहते हैं। तो है ना बहुत ही कमाल की रेसिपी। तीनों में से कौन सी रेसिपी अच्छी लगी ज़रूर से हमें कॉमेंट करके बताइएगा और इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आई तो अपने ढेर सारे फ्रेंड्स को शेयर कीजिए और मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इन तीनों में से कौन सी रेसिपी आपको सबसे ज़्यादा पसंद आई ज़रूर से लिख के बताइए। तो चलिए खाइए, खिलाइए और सबके साथ शेयर कीजिए। कल आपसे फिर मुलाकात होगी एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.